हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करूंगा CDSL share के बारे में, जिसका लॉन्ग फॉर्म है Central Depository Service Limited. दोस्तों, पिछले कुछ महीनों के अंदर इसमें इस शेयर के अंदर ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई है। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि इसका एक साल का अगर ग्राफ देखते हैं तो ज़बरदस्त एक्चुअली प्रॉफिट बना के दिया हुआ है। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग एक्चुअली इसके अंदर एंट्री करना चाहते हैं। क्या ये शॉर्ट टर्म में हमें ज़बरदस्त प्रॉफिट बना के दे सकता है कि नहीं, आगे जाके multibagger रिटर्न देगा कि नहीं, इसके फाइनेंशियल क्या है, इसका बिजनेस मॉडल क्या है। दोस्तों, किसी भी शेयर के अंदर जाने से पहले हमें ये इम्पोर्टेंट होता है कि इसका बिजनेस मॉडल क्या है, रेवेन्यू मॉडल क्या है, क्या आगे जाके रेवेन्यू इसके अंदर ग्रो ग्रोथ होने वाली है कि नहीं, तभी हम लोग इसके अंदर पैसे लगा पाएंगे। दोस्तों, इसी सारे इन्हीं सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके से इंटरेस्टिंग वीडियोस डेली मेरे चैनल पे डालता रहता हूँ। दोस्तों, चलिए पहले बात कर लेते हैं कि CDSL company के बारे में। दोस्तों, जैसे कि लॉन्ग फॉर्म बता रहा है Central Depository Services, मतलब CDSL क्या है। CDSL basically ये है कि share market में जो भी हम लोग ट्रेडिंग करते हैं, जो शेयर्स होते हैं, एक दो एक तो होता है डीमैट अकाउंट, डीमैट अकाउंट दूसरा आ, होता है CDSL। CDSL के अंदर बेसिकली हमारे जो शेयर्स होते हैं वो डिपॉजिट होता है। तो India के अंदर ऐसी डिपॉजिटरी सिस्टम जो है वो दो ही है, CDSL और NSDL। तो CDSL और NSDL इनकी एक्चुअली मोनोपोली है इस बिजनेस के अंदर। तो इनका जो रेवेन्यू है वो आगे जाके बढ़ता ही जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये KYC related भी बिजनेस के अंदर है दोस्तों, मगर मोस्टली जो इसका इनकम आता है वो share market से और ट्रेडिंग से आता है। दोस्तों, हमें ये देखने की ज़रूरत है कि India के अंदर इसका बढ़ने का स्कोप कितना है। दोस्तों, बाहर के देशों में जैसे कि यूके है, यूएस है, जो यूरोपियन कंट्रीज है, वहाँ पे 70 टू 80% जो उनकी पॉपुलेशन है वो share market के अंदर इन्वेस्टमेंट करती है। उसका रीज़न ये है दोस्तों, वो share market में क्यों करती है इन्वेस्टमेंट, इसका रीज़न ये है कि वहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट रेट होता है वो ज़ीरो परसेंट या ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट वैसे होता है, तो वन परसेंट भी ईयरली इनकम नहीं मिलता। तो इसी के लिए वहाँ पे जो लोग होते हैं वो share market के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं। आगे जाके दोस्तों India जब डेवलप होगा अगले आ, कुछ पंद्रह बीस सालों के अंदर, तो India के भी अंदर ऐसा ही होगा दोस्तों, क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले बीस साल पहले अगर देखेंगे तो चौदह पंद्रह परसेंट का इंटरेस्ट रेट हुआ करता था, मतलब बीस पच्चीस साल पहले। और अभी अगर इंटरेस्ट रेट देखें हम लोग तो वो कम होते जा रहा है दोस्तों। तो आगे वाले वाले सालों में India के साथ भी ऐसा होगा। और अभी ये कोविड के अंदर जो ट्रेडिंग करने वालों की संख्या जो है उसमें बहुत ज़बरदस्त इजाफा हुआ है दोस्तों। तो मुझे ऐसा लगता है India के अंदर एटलीस्ट अगले पाँच दस सालों के अंदर ये जो अभी India के अंदर सिर्फ टू टू थ्री परसेंट लोग ही ट्रेडिंग कर रहे हैं जो share market में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है दोस्तों एटलीस्ट बीस से पच्चीस परसेंट लोग आगे जाके आने वाले पाँच से दस सालों के अंदर इसके अंदर share market के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे दोस्तों। तो बढ़ने का स्कोप ज़बरदस्त बहुत ज़्यादा है इसके अंदर, तो वो एक बात है। तो आप देख लेते हैं ये इसका बिजनेस है दोस्तों Central Depository Services का, ठीक है दोस्तों। मतलब हमारे जो शेयर्स होते हैं वो एक्चुअली यहाँ पे रजिस्टर्ड होते हैं, जिससे अपना ब्रोकर भी जो है वो भाग जाता है कहीं पे, ठीक है। जो ब्रोकर है, जैसे कोई भी ब्रोकर हो दोस्तों आपका, वो अगर किसी कारण से प्रॉब्लम में आ जाता है, फंस जाता है और बंद हो जाती है तो सिस्टम, तो अपने जो शेयर्स हैं वो Central Depository Service के अंदर होते हैं और वहाँ से हम लोग लिंक कर सकते हैं किसी भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को और वहाँ से हम लोग share market में वापस से ट्रेडिंग हम लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों एक तरीके से गवर्नमेंट की ओन कंपनी है दोस्तों ये, और इसका पी रेशो अभी बहुत हाई दिख रहा है। इसका रीज़न ये है कि पिछले कुछ सात आठ महीनों में इसके अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी हुई, क्योंकि पेंडेमिक के कारण सब लोग घर पे थे, तो सब मोस्टली बहुत लोगों ने एक्चुअली लाखों में एक्चुअली लोगों ने ट्रेडिंग अकाउंट खोल लिए हैं और उसके कारण इनको काफ़ी अच्छा ज़बरदस्त फ़ायदा हुआ है और इस शेयर के अंदर उछाल आया है। दोस्तों एक स्मॉल कैप कंपनी है, 5,800 करोड़, लगभग 5,000 करोड़ की कंपनी है दोस्तों। स्टॉक यहाँ पे सेक्टर देख लेते हैं, stock and exchange and rating के इसमें काम करती है। लो वॉलेटाइल स्टॉक है दोस्तों। अभी एक्चुअली इसका पी देखे तो 45 का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, और प्राइस टू बुक वैल्यू अगर देखते हैं यहाँ पे तो छः गुना है दोस्तों। तो मतलब अभी शेयर जो है काफ़ी आगे बढ़ चुका है। यहाँ पे अगर देखें तो current price is more than intrinsic value. Dividend ठीक ठाक देती है। स्टॉक ने एफडी से बहुत बेहतर रिटर्न बना के दिया है। यस, ये है positive point. Entry point good time to consider as a stock is not overbought zone. दोस्तों अब वो उसके बारे में बात हम ऊपर कर लेते हैं। अब देख लेते हैं ये चार्ट पे कैसा लग रहा है। चार्ट पे अगर देखें वन वीक में तो 0.64% का प्रॉफिट दिखा रहा है। वन वीक की बात करें यहाँ पे तो 9% का प्रॉफिट दिखा रहा है दोस्तों। वन मंथ की बात करें दोस्तों यहाँ पे तो 33% का प्रॉफिट दिखा रहा है वो, जो कि काफ़ी मैसिव है। एक साल की बात करें यहाँ पे तो 142% का प्रॉफिट दिखाया है इसने, 142। इसका लो क्या है था एक साल में 179 रुपीज़ का लो था और 155 13 का हाई बनाया था उसने, ठीक है दोस्तों। तो काफ़ी एक्चुअली ऊपर के प्राइस पे अभी हमें मिल रहा है। पाँच साल का अगर हम देखें दोस्तों डेटा, पाँच साल पहले की एक्चुअली लिस्टिंग नहीं है, 2017 में एक्चुअली ये इसका आईपीओ खुला था। तो यहाँ पे अगर देखें दोस्तों तो पाँच सालों के अंदर, मतलब पिछले तीन सालों के अंदर उसने 77% का प्रॉफिट बना के दिया है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है।
दोस्तों अब देख लेते हैं किसी ने अगर इसके अंदर सिप की होती तो किस कितना प्रॉफिट मिलता। किसी ने अगर इसके अंदर पिछले तीन चार सालों के अंदर सिप की होती दोस्तों, और अगर आप उसने चार हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट किया होता तो उसकी वैल्यू बन के हो जाती सात हज़ार रुपया, मतलब रिटर्न बनता सेवेंटी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा उसका उसके ऊपर रिटर्न बनता दोस्तों सिर्फ तीन सालों के अंदर। बहुत ही बढ़िया बेहतरीन एक्चुअली प्राइस प्रॉफिट बना के इस शेयर ने दिया है CDSL ने। फोरकास्ट देख लेते हैं दोस्तों। फोरकास्ट में यहाँ पे अगर हम देखें तो फोर एनालिस्ट, बहुत कम एनालिस्ट ने इसको एनालाइज किया है, डेटा अनसफिशिएंट मुझे लग रहा है। फिफ्टी परसेंट एनालिस्ट मतलब दो एनालिस्ट इसको बाई की रेटिंग दे रहे हैं। यहाँ पे ये डेटा थोड़ा सा बुरा दिख रहा है मुझे दोस्तों। यहाँ पे हायर साइड इसकी यहाँ से 26% डाउन दिखा रहा है, मीडियम भी 34% का डाउन साइड दिखा रहा है और लोअर साइड में 42% की डाउन साइड दिखा रहा है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि अभी इसके अंदर एंट्री करने के लिए पॉइंट सही नहीं है दोस्तों। अब बैलेंस शीट पे देख लेते हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि इस, इसका रेवेन्यू जो है वो बढ़ता ही जाने वाला है दोस्तों, ये कभी कम नहीं होगा और आगे जाके अगले पाँच छः सालों में इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा उछाल आने वाला है। तो मुझे लगता है ये शेयर जो है आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए, बहुत बढ़िया इनकम देगा ये बना के आपको। यहाँ पे देख सकते हैं higher than industry revenue growth, higher than industry net income, increasing market share. पिछले पाँच सालों में नेट शेयर जो है और मार्केट शेयर बहुत बड़ा है। इनकम आप देख सकते हैं दोस्तों, बहुत बढ़िया रिटर्न नेट इनकम बना के दे रहा है। अब देख लेते हैं इसका फ्री कैश फ्लो कितना है। देखो इसके पास अभी 72 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है, जो कि अच्छी बात है। कंपनी जब भी प्रॉब्लम में आती है, जैसे ये कोविड के कारण से आई है, तो उस टाइम पे अगर ऐसा फ्री कैश फ्लो इस कंपनी के पास है तो ये काफ़ी बढ़िया बात है दोस्तों। अब देख लेते हैं इसके कॉम्पिटिटर कौन है। कॉम्पिटिटर तो दोस्तों इसके कोई है ही नहीं। सेंट्रल डिपॉजिटरी सिस्टम इसका CRLSL, ये एक्चुअली में इसके कॉम्पिटिटर है नहीं। एक्चुअली NSDL और CSDL ये दो ही एक्चुअली इस फील्ड में काम करते हैं, जिसके अंदर डिपॉजिटरी सिस्टम है, share market शेयर्स की डिपॉजिटरी सिस्टम है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब होल्डिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं दोस्तों। होल्डिंग पैटर्न कैसा दिख रहा है। होल्डिंग पैटर्न प्रोमोटर के पास 20% होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड के पास 13% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट जो है उसके पास कितनी 42% की होल्डिंग है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूट दोस्तों क्या होता है, लाइफ इंश्योरेंस वगैरह जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट होते हैं वो इसके अंदर जो होल्डिंग लेते हैं, गवर्नमेंट के कुछ बॉन्ड्स वगैरह जो होते हैं उसकी होल्डिंग है ये। ठीक है दोस्तों। और फॉरेन एफ I के एफ I की होल्डिंग बहुत कम है दोस्तों। अदर पार्टीज मतलब आप और मेरे जैसे लोग, आम निवेशक, आम जनता, उनके पास 35% की होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड ने इसके अंदर होल्डिंग बढ़ाई है, आप क्लियर देख सकते हो।
अब एफ I की बात कर लेते हैं, एफ I ने इसके अंदर होल्डिंग घटाई है दोस्तों। दोस्तों हमें क्या इस शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? लॉन्गर टर्म के लिए बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ दोस्तों, हाँ करनी चाहिए, मगर अभी की जो प्राइस है दोस्तों मैं रेकमेंड नहीं करूँगा कि आप इसके अंदर अभी एंट्री करें दोस्तों। दोस्तों अगर ये तीन सौ रुपये से नीचे में आपको मिलता है, तीन सौ रुपये के नीचे में जब मिलेगा आपको, साढ़े तीन सौ या तीन सौ रुपये के नीचे में जब ये नीचे आएगा दोस्तों, क्योंकि पैंडेमिक के कारण सारे लोग घर पे हैं तो शेयर ट्रेडिंग बहुत चल रही है, तो इसी के कारण ये एक्चुअली शेयर जो है काफ़ी बढ़ा हुआ है। तो यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा तीन सौ रुपये के नीचे आपको जब ये शेयर मिले तब आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हो दोस्तों। मगर ये अभी प्राइस बहुत ज़्यादा है, बहुत हाई हाई वैल्यू पे ये शेयर अभी चल रहा है दोस्तों। मैं बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा कि लॉन्गर टर्म के लिए या शॉर्ट टर्म के लिए। शेयर बहुत बढ़िया है, शेयर नो डाउट शेयर आगे जाके multibagger बन सकता है दोस्तों, मगर दोस्तों इस प्राइस पे इसके अंदर एंट्री करना मैं सजेस्ट किसी को भी नहीं करूँगा। आपको बहुत ही लग रहा है तो साढ़े तीन सौ के नीचे इसके अंदर एंट्री कर सकते हैं, मगर आप भी एंट्री मत कीजिए दोस्तों, ना ना ही शॉर्ट टर्म के लिए ना ही लॉन्ग टर्म के लिए। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि हमें हमारा जो इन्वेस्टमेंट है वो कहाँ पे करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए। दोस्तों मैं हर वीडियो में यही सेम चीज़ बताता हूँ कि आपका जो पैसा है उसका सेवेंटी परसेंट जो पैसा है, फ्री पैसा है, वो एफडी के अंदर, म्यूचुअल फंड के अंदर, रियल एस्टेट और गोल्ड के अंदर पैसा लगाना चाहिए और थर्टी परसेंट ही पैसा share market के अंदर लगाइए दोस्तों। ये मेरा सजेशन है दोस्तों। और दूसरी बात कि कभी भी बल्क में बाइंग मत कीजिए, चंक में बाइंग कीजिए दोस्तों। और किसी भी शेयर के अंदर हंड्रेड परसेंट पैसा मत लगाइए। आपके पोर्टफोलियो का सिर्फ फोर टू फाइव परसेंट ही पैसा एक शेयर के अंदर लगाइए दोस्तों। पोर्टफोलियो समझ लीजिए एक लाख रुपए का है तो चार से पाँच हज़ार रुपये इस शेयर के अंदर आप लगा सकते हो दोस्तों। दोस्तों शेयर अच्छे बुरे नहीं होते, शेयर की प्राइस जो होती है, जिस प्राइस पे हम एंटर करते हैं वो हमें देखना बहुत ज़रूरी होता है कब और कंपनी कितने सालों तक आगे फ्यूचर में रहेगी कि नहीं वो हमें देखना ज़रूरी होता है। कंपनी का फंडामेंटल देखना बहुत ज़रूरत है, कंपनी का बिजनेस जानना बहुत ज़रूरी होता है। ये इस कंपनी का CDSL का बिजनेस जो है वो बहुत ही बढ़िया बिजनेस है। इसके कॉम्पिटिटर कोई है ही नहीं दोस्तों, दो ही दो ही कंपनी है, एन एस डी एल और सी एस डी एल गवर्नमेंट की। तो दोस्तों ये तो बिजनेस बढ़ने ही वाला है आगे जाके। तो बिजनेस मॉडल तो बहुत ही बढ़िया है, रेवेन्यू मॉडल भी बहुत बढ़िया है दोस्तों, क्योंकि जितने भी हम लोग ट्रेडिंग से रिलेटेड जब भी आ, हम लोग अकाउंट ओपन करते हैं तो इनको पैसा मिलता है दोस्तों। जब भी हम कुछ ट्रेडिंग करते हैं तब इनको पैसा मिलता है दोस्तों। सेल परचेस कुछ कुछ भी करते हैं दोस्तों तो इनको पैसा मिलता है। तो ये तो रेवेन्यू बनाएंगे ही बनाएंगे और ये बढ़ता ही जाएगा दोस्तों। मगर ये जो प्राइस है दोस्तों अभी 464, ये सही नहीं है दोस्तों, मुझे सही नहीं लग रही है। थ्री फोर फिफ्टी या थ्री हंड्रेड के नीचे आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर और भी कुछ डाउट्स और क्वेश्चन हैं आपके तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।